नमस्कार और सलाम, स्वागत है आप सबका इस नए वीडियो में। इस वीडियो में हम सीखेंगे Flatten Transformation. शुरू करते हैं। तो मैंने पहले से ही पाइपलाइन बना रखी है। यहाँ पर हमारे पास डेटा फ्लो एक्टिविटी है। इस डेटा फ्लो के अंदर आते हैं। यहाँ पर मेरे पास जेसन फाइल हम रीड करेंगे। ये फाइल जो हम रीड कर रहे हैं ये है orders dot C S V file, orders dot JSON file माफ़ करना। ये 75 नंबर के folder में है, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में रहेगा, आप उसको डाउनलोड कीजिए और डेटा लेक में अपलोड करना है आपको। जब आप इसका डेटा सेट क्रिएट करते हो तो फाइल टाइप जेसन सिलेक्ट करना बहुत ज़रूरी है, डीलिमिटेड नहीं, क्योंकि ये जेसन फाइल है। तो प्रोजेक्शन में आ जाते हैं। यहाँ पर है हमारे पास ऑर्डर आईडी, ऑर्डर डेट और आइटम्स। अगर आप इस फाइल को देख रहे हो, यहाँ पर हमने अपलोड की है, तो इसमें तीन रोज हैं जिसका ऑर्डर आईडी 1001, 1002 और 1003 है, और हर एक रो में तीन कॉलम है, ऑर्डर आईडी, ऑर्डर डेट और आइटम्स। अब आइटम्स जो कॉलम है ये है एरे, तो पूरा एग्जाम्पल इसी पे है हमारा फोकस। आइटम्स में अगर आप गौर से देखते हो, 1001 आईडी के लिए एक ही आइटम है, 1002 के लिए दो आइटम है, टीवी और फोन, और 1003 के लिए तीन आइटम है, हेडफोन, कीबोर्ड और कैमरा। अब ये जो है ये एक एरे है आइटम्स का कॉलम। अगर हम इसमें डायरेक्टली एक चीज़ के लिए फिल्टर करना चाह रहे हैं इक्वल टू, जैसे मान लो कोई भी चीज़, तो ये मुमकिन नहीं है। तो इसके लिए हमें क्या चाहिए, कुछ ऐसा फीचर जो इन रोज को स्प्लिट करे मल्टीपल रोज में, और इसी ऑपरेशन को हम कहते हैं फ्लैटन। तो ये देखेंगे हम। सबसे पहले हम कुछ चीज़ें और देखते हैं। अभी कोई Flatten Transformation या कुछ चीज़ ऐड नहीं की, सोर्स कनेक्ट किया है और बस हम प्रीव्यू देख रहे हैं। तो अब देखिए यहाँ पर एरर है, malform records are detected in schema inference, parse mode fail fast. अब इसका कारण ये है, हमारा जो ये फाइल है जेसन का, ये अलग-अलग लाइन में स्प्लिट है और एक एरे है। तो अगर हम सोर्स ऑप्शन में आ जाते हैं, यहाँ पर कुछ एक्स्ट्रा सेटिंग है, इसकी ज़रूरत हमें सीएसवी फाइल में नहीं पड़ती है, बट जेसन के अंदर सेटिंग होता है। तो सोर्स ऑप्शन में आना है, सोर्स स्ट्रीम में जेसन सेटिंग के अंदर अब यहाँ पर तीन ऑप्शन है, single document, document per line और एरे। आपको ये सिलेक्ट करना है एरे ऑफ डॉक्यूमेंट, जब आपका ये मल्टी लाइन डेटा या इसमें एरे होता है, जैसे कि इस तरीके से। तो ये चीज़ ध्यान रखिए आप। अब अगर हम डेटा प्रीव्यू को रिफ्रेश करते हैं तो ये ठीक से दिख जाना चाहिए। ये सबसे पहला चीज़ है जब भी आप जेसन फाइल को रीड करते हैं तो ध्यान दीजिए। देखिए अब सही से दिख रहा है, 1001 2 3 ऑर्डर डेट दिख रहा है। अब ये आइटम्स ऐसे ही दिखेगा क्योंकि एरे, तो आपको इसको क्लिक करना पड़ेगा। उसके अंदर आपको दिखेगा आइटम्स ये कॉलम है और एक आइटम है लैपटॉप। दूसरे रो पे अगर हम क्लिक करेंगे तो दो दिखेंगे, 1 2 टीवी और फोन। तीसरे पे क्लिक करेंगे तो तीन दिखेंगे। लेकिन अभी ये क्या है, ये एरे के अंदर है, मतलब अंदर उसके अंदर स्टोर है। हमें इनको एक्सपांड करना है, इसी को हम कहते हैं फ्लैटन।
तो ये अलग अलग रो में आ जाने चाहिए। हालांकि जैसे कि ये आइटम्स है लास्ट के तीन वन थाउजेंड थ्री जो ऑर्डर आईडी है और ऑर्डर डेट, इनका ऑर्डर आईडी और ऑर्डर डेट सेम ही रहेगा, लेकिन मैं चाहता हूँ कि ये अलग अलग रोज में आ जाए। तो ये कैसे कर सकते हैं हम, उसके लिए है Flatten Transformation. तो फ्लैटन ऐड किया, इसको हम कहते हैं फ्लैटन ऑर्डर्स। बस अब यहाँ पर एक ही सेटिंग है जो ज़रूरी है। अगर हम स्क्रॉल करते हैं तो देखो नीचे तीन कॉलम दिख रहे हैं, order ID, order date, items. तो यहाँ पर आपको आना है अनरोल बाय। अनरोल बाय के ऊपर ये आई के ऊपर अगर आप क्लिक करते हो तो ये बताएगा choose the array in your data to flatten. तो इसका मतलब क्या है कि एरे वाला कॉलम जो है आप सिलेक्ट कीजिए। अब यहाँ पर ऑर्डर आईडी और ऑर्डर डेट जो है आप इसको सिलेक्ट नहीं कर सकते क्योंकि ये एरे नहीं है, ये स्ट्रिंग है, तो इसीलिए क्या है वो इनएक्टिव है। तो यहाँ पर भी काफ़ी अच्छा काम किया उन्होंने ताकि गलती से आप इनको सिलेक्ट ना करें। सिर्फ आइटम्स एक्टिव है क्योंकि वो भी एरे है। तो अगर आप गौर से अभी देख रहे हो इसको समझ में आएगा, ये जो है स्क्वायर ब्रैकेट में लिखा हुआ ये एरे टाइप है। एक दूसरा पैटर्न भी होता है, वो भी हम अलग से देखेंगे, पहले इसको समझते हैं। ये कर लिया आपने, बस इतना करना है आपको। अनरोल बाय में यहाँ पर हमने अनरोल बाय में आइटम्स जो कॉलम था हमारा एरे वाला उसको सिलेक्ट किया, ये वाला कॉलम आइटम्स कॉलम, बस। तो अब देखिए हमें छह रोज मिल गए। एक हज़ार एक के लिए सिर्फ एक ही रो आइटम था इसलिए एक रो मिला, एक हज़ार दो के लिए दो आइटम थे इसलिए दो रो, और तीन के लिए तीन थे इसलिए तीन रो। मतलब क्या है कि फ्लैटन का ये मतलब है कि एरे के अंदर जो जितने भी आइटम्स रहेंगे उतने रोज आउटपुट में दिखेंगे उस कॉम्बिनेशन के लिए, ऑर्डर आईडी और ऑर्डर डेट के लिए। तो ऑर्डर आईडी और ऑर्डर डेट जो है वो रिपीट होगा या बाकी जो कॉलम है, सिर्फ एरे अलग अलग आइटम में दिख, रो में दिखेगा। अब इसको आप आसानी से क्या है फिल्टर वगैरह लगा सकते हो। तो बस यही चाहिए था हमें। अब हम इसको सिंक Transformation में सिंक लगाएंगे ताकि हम इसको सेव कर सके। तो सिंक फ्लैटन और पुश करना चाहेंगे इसको हम data lake gen two delimited text रखते हैं, DS sync orders flatten, data lake का कनेक्शन और तुरंत ब्राउज कर देंगे और इसको हम पिछहत्तर नंबर के folder में सेव करते हैं। पहले से ही मेरे पास folder है, फर्स्ट रो हेडर है, ठीक है। तो ये आउटपुट तो आ जाना चाहिए। हम आउटपुट को एक साथ चलाते हैं। इसके पहले मैं और एक एग्जांपल आपको बताता हूँ। एक और एक दूसरा फाइल है, इसी डेटा फ्लो में हम ऐड सोर्स करते हैं, तो इसको हम कहते हैं रीड ई एम पी जेसन। तो ये दूसरा जो फाइल मैंने आपको दिया है folder में, इसको रीड करेंगे हम एम्प्लॉयज़ डॉट जेसन। मैंने पहले से ही उसको डेटा लेक में अपलोड कर रखा है।
न्यू डेटा सेट तो देखिए इस तरीके से जेसन का डेटा सेट बनाना है आपको, कुछ खास फर्क नहीं है। डेटा लेक जेन टू हम डीलिमिटेड करते थे, डीलिमिटेड के बजाय जेसन करना है आपको। इसी तरीके से मैंने पहला भी किया है, तो इसको हम कहते हैं D S JSON E M P source और डेटा लेक का कनेक्शन दिया और ब्राउज करके हम बस employees.json का फाइल सिलेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पर है, ओके। अब इसमें भी क्या है कि ध्यान से अगर हम इसको देखना चाहते हैं इससे पहले कि हम रन करें, इसमें थोड़ा सा चीज़ अलग ये है कि यहाँ पर E M P I D, E M P name, salary normal है, लेकिन फ़ोन जो है, फ़ोन में भी एक एरे है, लेकिन इसमें थोड़ा सा चेंज है कि वहाँ पर कैसा था, बस आइटम के नाम अंदर थे, लेकिन यहाँ पर आइटम के साथ उनके कॉलम के नाम भी जुड़े हुए। तो फ़ोन एक मास्टर कॉलम है, ऐसे समझ लीजिए, और उसके अंदर फिर मोबाइल का भी एक है और होम का भी एक है, जैसे दो अलग अलग चीज़ें। तो ऐसे केस में हम क्या करेंगे देखते हैं। सबसे पहले क्या करेंगे, हम जेसन सेटिंग्स में जाएंगे, इसको भी आपको एरे ऑफ डॉक्यूमेंट्स करना है और इसका प्रोजेक्शन देखिए कुछ इस तरीके से दिखेगा ये अभी, तो ये नेस्टेड है। रिफ्रेश, देखते हैं अभी यहाँ पर किस तरीके से दिखता है और इसको किस तरीके से हमें फ्लैटन करना है। लगभग वैसा ही है। और यहाँ पर अगर आप देखते हैं बस थोड़ा चेंज क्या है, क्योंकि ये नेस्टेड है, ये फ़ोन के अंदर इस तरीके से दिखेगा दोनों के, मोबाइल और होम। ठीक है, अब हमें क्या करना है कि ये फ़ोन का जो कॉलम है इसके अंदर दो चीज़ें, मोबाइल और होम, इनको दोनों अलग-अलग को दो अलग कॉलम में रखना है हमें। तो इसके लिए भी हम Flatten Transformation का इस्तेमाल करेंगे, वही रहेगा, बस हल्का सा इसमें कुछ और चेंज करेंगे। फ्लैटन, तो इसको हम कहते हैं फ्लैटन ईएमपी डेटा। तो चेंज जो है यहाँ पर सबसे पहले अनरोल में तो सेम रहेगा। अनरोल में क्या है, वहां पर हमारा एरे कॉलम आइटम था, यहाँ पर एरे कॉलम फोन है, तो इसको सिलेक्ट करेंगे। अब दूसरा चेंज क्या है कि नीचे जो है, अब जिसको हम अनरोल कर रहे थे पिछले एग्जांपल में आइटम्स में, उसके अंदर ही वैल्यूज थे, तो ठीक है, डायरेक्टली वैल्यूज आ गए स्प्लिट होके। लेकिन यहाँ पर क्या है, उस फोन के अंदर भी दो कॉलम्स है, एक है मोबाइल और दूसरा है होम, तो दोनों को अलग-अलग कॉलम में रखना है। लेकिन अभी जो स्कीमा नीचे दिख रहा है इनपुट कॉलम, ये चार ही दिख रहे हैं, यहाँ पर पांच होने चाहिए। तो बस आपको इसको करना क्या है, इस पे एक बार आपने ये सिलेक्ट किया, ध्यान रखिए, एक बार आपने अनरोल बाय सिलेक्ट किया, उसके बाद आपको रीसेट पे क्लिक करना है। जैसे आप रीसेट पे क्लिक करेंगे वो रीड करेगा उसके अंदर से अनरोल करके, तो फोन डॉट मोबाइल मोबाइल बन जाएगा, ये नाम आप कुछ भी चेंज कर सकते हैं। फोन डॉट होम होम बन जाएगा। और ये फोन डॉट मोबाइल का मतलब क्या है, ये है, ये phone dot mobile, phone dot home. Right side में आप कुछ भी नाम दे सकते हैं, लेकिन अभी क्या है, हमारे कुछ और कॉलम छूट गए जो हमें चाहिए थे, तो कोई बात नहीं, हम ऐड कर लेते हैं उनको फिक्स मैपिंग में। ई एम पी I D को E M P I D, नाम आप चेंज कर सकते हैं, ऐड मैपिंग। अगला है यहाँ पर ई एम पी नेम, बस टैप कीजिए या सिलेक्ट किया तो भी आ जाता है राइट साइड में भी। और आखिरी में रहेगा सैलरी। और फिर हमें थोड़ा सीक्वेंस बदलना है तो यहाँ पर माउस लाना है आपको। ये देखो डॉट्स दिखेंगे आपको, छह डॉट्स है यहाँ पर, तो इन छह डॉट्स पे लिख के ड्रैग करना है आपको नीचे। इसी तरीके से इसको भी मैं ड्रैग कर दूंगा। अब सीक्वेंस बराबर है, रिफ्रेश कर देंगे। तो छोटी-छोटी चीज़ें हैं। जेसन बहुत ही अक्सर इस्तेमाल होता है फाइल टाइप्स में। तो देखिए यहाँ पर अलग-अलग अभी कॉलम में आ गया और यही चाहिए था हमें, बस ये हो गया। तो अभी हम इसको सिंक में पुश करते हैं। तो दो अलग एग्जाम्पल हमने देखे हैं। इसको नाम देंगे हम sink E M P data plus, इसको हम डेटा लेक जेन टू में करते हैं। और यहाँ पर delimited text D S E M P flatten, इसको भी हम वही वाले डेस्टिनेशन कंटेनर में या कहीं और भी पुश कर सकते हैं। फिलहाल मैं वही वाला ले लेता हूँ, first to S header. Okay, अब हमारे दोनों स्ट्रीम्स पैरेलल में चलेंगे तो डीबग कर लेते हैं और यहाँ पर हम आ जाते हैं हमारे folder में। तो बस दोनों में एग्जाम्पल में थोड़ा फ़र्क है, लेकिन इस्तेमाल करने का तरीका सेम है। बस नीचे आपको रीसेट करना था दूसरे वाले एग्जाम्पल में, और कॉलम्स अपने हिसाब से आप रखिए या निकालिए। इसको रिफ्रेश करेंगे, ये हो गया। रिफ्रेश किया तो दो files आ गए। पहला वाला फाइल देखते हैं हम। तो देखिए ये हमारा दूसरे वाला जो एग्जाम्पल था ये उसका डेटा है, और यहाँ पर ये पहले वाला। इस तरीके से क्या है, Flatten Transformation का इस्तेमाल करके आप डेटा को फ्लैट कर सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही। देखने के लिए शुक्रिया, बने रहिए, धन्यवाद।